हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट विषय पे, और वो इंपॉर्टेंट विषय है आपका बॉडी चेकअप या हेल्थ चेकअप। बॉडी चेकअप या हेल्थ चेकअप आज के समय में एक इतना ज़्यादा डोमिनेंट विषय है कि अक्सर लोग इस सवाल को करते हैं कि एक हेल्दी व्यक्ति को जो है का है अपने हेल्थ का स्टेटस पता लगाने के लिए कौन-कौन से टेस्ट कराने चाहिए। मैं इस विषय पे बात इसलिए करना चाहता हूं कि ये एक मोस्ट फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है जो अक्सर लोग मुझसे पूछते रहते हैं। वैसे तो इस विषय के बारे में आप लोग पहले से अवेयर हैं, क्योंकि आज के समय में प्रिंट मीडिया के थ्रू, डिजिटल मीडिया के थ्रू, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, आप डिफरेंट जो मीडिया प्लेटफॉर्म है उनके थ्रू आप होल बॉडी चेकअप के बारे में लगभग लगभग सभी लोग जानते हैं, जिसमें विशेष जो है ऑफर दिए जाते हैं। बहुत सारी कंपनियां आपको समय समय पर प्रमोट करती हैं कि आप होल बॉडी चेकअप कराइए। इवन आपकी जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनियां हैं वो भी आपको प्रमोट करती हैं हेल्थ चेकअप के लिए। लेकिन मैं इससे थोड़ा सा असहमत हूं, मेरा एक अलग ओपिनियन है जिसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। साथ में कुछ बेसिक बॉडी चेकअप के बारे में बात करूंगा जिससे आप अपनी हेल्थ का असेसमेंट कर सकते हैं और आप अपनी हेल्थ का पता लगा सकते हैं। तो पहला जो बॉडी चेकअप है वो है आपका, मैं आपसे कहूंगा, यानी आपका ब्लड प्रेशर। एक हेल्दी व्यक्ति को साल में कम से कम एक बार अपना ब्लड प्रेशर चेक कराना चाहिए और उस ब्लड प्रेशर को एनी how, यानी आइदर डाइट के थ्रू या मेडिकेशन के थ्रू या एक्सरसाइज के थ्रू नॉर्मल रेंज में आपको रखना है। यानी ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने के लिए जो भी एक्टिविटीज़ हैं आपकी वो आपको करनी है, चाहे आपको डाइट कंट्रोल करनी पड़े, चाहे आपको मेडिकेशन लेना पड़े, चाहे आपको एक्सरसाइज करनी पड़े। यानी पहला जो मैंने टेस्ट बताया आपको ब्लड प्रेशर चेक कराना है और उसे नॉर्मल रखना है। दूसरा जो मैं आपको बॉडी चेकअप के बारे में बात करूंगा वो है आपका वेट, यानी बॉडी का वेट आपको कंट्रोल रखना है। क्यों? बॉडी का जो वेट है ये ऑल ऑफ सडन इंक्रीज नहीं होता है। यानी मैं आपको कहना चाहूंगा कि कोई भी व्यक्ति न तो अचानक से मोटा होता है और ना ही अचानक से पतला होता है। ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है और जब शरीर में मोटापा आता है यानी ओबेसिटी हमारे शरीर में आती है तो बहुत सारी बीमारियां घर कर जाती हैं, चाहे वो आपकी डायबिटीज़ हो, चाहे वो हाइपरटेंशन हो या अदर बीमारियां हो। यानी ये मैं कहूँगा कि आपको अपना वेट कंट्रोल रखना है और वेट कंट्रोल करने के लिए आपको अपनी डाइट कंट्रोल करनी है, साथ में एक्सरसाइज करना है। तीसरा जो मैं आपको टेस्ट कहना चाहूँगा वो है आपका ब्लड शुगर। आपको समय समय पर, यानी अगर एक हेल्दी व्यक्ति है उसको भी एटलीस्ट वर्ष में दो बार अपना शुगर चेक कराना चाहिए और ये शुगर आपका फास्टिंग शुगर होना चाहिए और आपका खाना खाने के बाद की शुगर की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए।
और इसको आप नॉर्मल रखेंगे। तो मैंने आपको बताया कि आपको अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल रखना है, आपको अपना वेट कंट्रोल रखना है, आपको अपना ब्लड शुगर कंट्रोल रखना है। अगर ये तीन पैरामीटर्स को आप कंट्रोल रखते हैं तो आपको बड़ी बड़ी प्रोफाइल कराने की ज़रूरत नहीं है, बड़े बड़े टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। आप इन्हीं पैरामीटर्स को कंप्लीट अगर रखते हैं, हेल्दी रखते हैं, तो आप अपने आप को हेल्दी रख पाएंगे। साथ में ये पैरामीटर्स इतने ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हैं कि इनके लिए आपको सालाना 200 से 300 रुपये की आवश्यकता पड़ती है। यानी मैं ये कहना चाहूँगा कि मैक्सिमम पॉपुलेशन इस जो का है प्रोसीजर को फॉलो कर सकती है, इसको अफोर्ड कर सकती है। तो आप यही बेसिक टेस्ट कराएं और अपने आप को हेल्दी रखें, बाकी आपको बहुत बड़े बड़े टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। साथ में मैं ये भी कहूँगा आपको कि आप अपनी लाइफ में अपना आहार विहार सुधारिए, यानी अपनी डाइट सुधारिए, अपना घूमना फिरना सुधारिए, अपनी सराउंडिंग को सुधारिए। आप जहाँ रहते हैं हेल्दी लोगों के बीच में रहें, पॉजिटिव लोगों के बीच में रहें, तो आप अपने आप को हमेशा हेल्दी रखेंगे और स्वस्थ पाएंगे। Thank you all of you.